नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी शुभचिंतक। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बात करूंगी नवरात्रों में कुछ ऐसे उपायों की जो लगातार बच्चों के लिए कि विवाह शादी उनके उनके विवाह शादी में जो अटकाव हैं वो दूर हो जाएं, जो परेशानियां हैं वो समाप्त हो जाएं, उसके लिए <clears throat> मैं लगातार उपाय दे रही हूँ। कोशिश करती हूँ कि ऐसे सरल से सरल उपाय दूँ जो बच्चे आराम से कर सकें, लड़के या लड़कियाँ। क्योंकि आज का उपाय जो है वो लड़कियों के करने का है। लड़कियां ही इस उपाय को करें और करें ज़रूर, क्योंकि ये नवरात्रों में ही किया जाना है, आगे पीछे आप इस उपाय को नहीं कर पाएंगे। अब अगर आप ये कहेंगे कि हम क्या हमारी मम्मी कर सकती है, तो नहीं कर सकते। और सबसे बड़ी बात ये है कि अगर कोई बेटियां लड़कियां इस समय पीरियड टाइम में चल रही हैं और वो नहीं कर पाएंगी तो बहुत मुश्किल है, क्योंकि नवरात्रों में ही ये उपाय किया जाना है और इस उपाय के <clears throat> आपको लॉन्ग टर्म फ़ायदे होने वाले हैं, लंबे समय तक कि इसके फ़ायदे होंगे आपको। आपको सिर्फ विवाह ही आपका शीघ्र नहीं होगा, आपके ससुराल में भी आपकी इज्जत होगी, आपकी पूछ होगी, आपको ही तवज्जो मिलेगी, आपका ही सिक्का चलेगा। ये जो उपाय है, इस उपाय की ये खासियत है लड़कियों के लिए। तो लास्ट में लास्ट तक बताऊंगी कि आपको कैसे क्या करना है, किस तरह से एक छोटी सी सुपारी का उपाय आपकी पूरी जीवन को खुशहाल कर सकती है, आपके वैवाहिक जीवन को सुखद बना सकती है। वो किस तरह से होगा, इसको लास्ट तक आप जुड़े रहिएगा। मैं आपको लास्ट तक इसकी सारी पूरी विधि बताऊंगी कि किस तरह से आपको ये लंबे समय तक लाभ देने वाली है। आपको video का उपाय बताना शुरू करूं उससे पहले एक छोटा सा निवेदन करना चाहूँगी कि प्लीज़ अगर आप video को बहुत प्यार से देखते हैं तो video को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि आपको इसी तरह की video लगातार मिलते रहें। जब आप video प्यार से देखते हैं, <clears throat> क्योंकि हमारा डाटा बताता है कि देखते तो हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो थोड़ा सा बहुत अंदर दुख महसूस होता है कि प्लीज़ आप सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। अब आती हूँ अपने टॉपिक पर कि बेटियाँ किस तरह से अपने शीघ्र विवाह के लिए और वैवाहिक जीवन सुखद बनाने के लिए इस उपाय को करें। देखिए, आपको करना इसको नवरात्रों में ही है। अब चूंकि नवरात्रों का छठा नवरात्रा निकल चुका है, सातवां, आठवां और नौवां, तीन दिन रह गए हैं। इस दौरान उपाय बहुत आसान है, छोटा सा है, आप इसको ज़रूर कर लें इस उपाय को। और एक ही दिन करना है, शाम के समय करें, कोशिश करें कि प्रदोष काल में इस उपाय को कर लें। और अगर सुबह करना चाहें तो सुबह भी कर सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि शाम को प्रदोष काल में करें।
माता के जितने भी उपाय होते हैं, नवरात्रि, रात्रि मतलब आप समझ रहे हैं, नवरात्रि, रात्रि जहाँ शब्द आ गया तो सायंकाल के रात्रि के किए हुए उपाय ही सफल ज़्यादा होंगे। तो आप इस उपाय को इस तरह से करें कि जैसे नहा धो के उस समय जिस समय आप करना चाहें उस समय आप नहा धो के और आ, माता का पूजन वगैरह करने के लिए जिस तरह से आप शाम को आरती वगैरह करते हैं वो तैयार हो गए हैं। आपके पास सिंदूर होना चाहिए। अब ये मत पूछिएगा कि लाल वाला या ऑरेंज वाला, सबको पता है कि जो रेड वाला होता है वो रोली होती है, कुमकुम होता है, और जो ऑरेंज होता है वही सिंदूर कहलाता है, सिंदूर वही होता है। तो आपके पास ऑरेंज कलर वाला होना चाहिए सिंदूर। एक सुपारी होनी चाहिए, सुपारी देखिए टूटी फूटी ना हो और छोटी सी भी ना हो, बड़ी सी सुंदर सी सुपारी हो जो आपके पास हो तो उसको ले लीजिए। अब आप पूजा करने बैठे हैं तो सबसे पहले तो सुपारी को स्वच्छ पानी से धो लीजिए, या कोशिश करें कि अगर गंगा जल आपके घर में है तो गंगा जल से इसको धो लें। बाज़ार से लाई हुई सुपारी है, इसको पवित्र करना बहुत ज़रूरी है। अब इस जो गीली आपकी सुपारी है, थोड़ी सी आपने गंगा जल से इसको धोया है ना तो गीली हो गई है। गीली सुपारी पर अब आप सिंदूर लपेटना शुरू करिए। इसको पूरी को सिंदूर में लपेट लीजिए। बहुत अच्छा सा सिंदूर लगाइए इस पर, ऐसे नहीं फीका फीका नहीं, एकदम से अच्छा गहरा गहरा सिंदूर लगाएं इस पर। इसको पूरी को सिंदूर में लपेट लें। सिंदूर में लपेटने के बाद आप इसको आ, माता के आगे आपने जोत करी है, आपने धूप दीप करी है, प्रसाद आपने फूल अर्पित किए हैं, आपने आपने सारी पूजा करी है। अब इस सुपारी को आप एक पीला कपड़ा छोटा सा लीजिए, आपको पीला कपड़ा लेना है, मैंने कोई और कपड़ा नहीं कहा है, रेड कलर का या कोई भी किसी प्रकार का कपड़ा नहीं कहा है। आपको एक छोटा सा पीला कपड़ा लेना है, चूँकि आपके गुरु <clears throat> strong कर रहे हैं हम, आपके शुक्र को स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं हम, ये सारी चीज़ें एक साथ हैं, इसलिए पीला कपड़ा छोटा सा लीजिएगा और लेने के बाद सुपारी को उसमें लपेट लीजिएगा। लपेटने के बाद अब इसको रखिएगा माँ दुर्गा के आगे, माँ भगवती के आगे रखिए इसको। माँ भगवती के आगे रखने के बाद इसको अब आप अपनी आरती करें, पूजा करें, जप करें, माँ कात्यायनी का मंत्र जप करें, माँ दुर्गा का मंत्र जप करें, सर्व मंगल मंगले शिवे सर्वादि शादी के ये मंत्र जप करें, कोई भी करें, इक्कीस बार ग्यारह बार किसी न किसी मंत्र का जप करना आपको, छोटा कर लें बड़ा कर लें, लेकिन ज़रूरी है करना। मंत्र जप कर लें। <clears throat> मंत्र जप करने के बाद अब आपको करना क्या है कि इस सुपारी को उठाना नहीं है आपको, कहीं इतनी जल्दबाजी मत करना कि इस सुपारी को उठा लो, इस सुपारी को नहीं उठाना है आपने। इसको जैसे आज छठा है, कल सातवें नवरात्रि को करते हैं या आज छठे को ही करते हैं, आगे आठवें को करते हैं, नौवीं तक ये सुपारी नहीं उठेगी, ये माँ दुर्गा के आगे अर्पित रहेगी पीले कपड़े में सुपारी वहाँ अर्पित ये तब तक रहेगी जब तक नवरात्रि समाप्त नहीं हो जाते। जैसे ही नवरात्रि नौवीं नौ तारीख, नौवां नवरात्रा जब समाप्त हो जाता है तो अगला दिन जब दिन निकलेगा उस दिन आपको इस सुपारी को उठा लेना है। उठा के कहाँ रखेंगे? उठा के इसको आपके बेडरूम में रखेंगे। लड़कियाँ अपने बेडरूम में रखेंगी। मैंने तकिए के नीचे नहीं कहा है इसको रखने के लिए, मैंने बेडरूम में रखने के लिए कहा है कि बेडरूम में इसको रखेंगे। अब ये बेडरूम में आपके तब तक रहेगी जब तक कि आपकी मनोकामना पूर्ण नहीं हो जाती। ऐसी पवित्र और सुरक्षित जगह पर रखिएगा और आपकी जैसे ही मनोकामना पूर्ण हो जाए, आपका विवाह हो जाए, इस सुपारी को कहीं भी नहीं डालना है। इस सुपारी, ये सुपारी आपके ससुराल जाएगी आपके साथ, आपके साथ ये सुपारी आपके किसी पवित्र जगह में, माने पर्स वगैरह में, कोई सेफ जगह पर आपके साथ ससुराल जाएगी। ये आपका यहाँ ही विवाह नहीं करवाएगी, वहाँ जहाँ आप ससुराल में जाएंगे वहाँ भी देखिएगा आपकी कितनी तवज्जो होती है, आपकी कितनी पूछ होती है। माँ दुर्गा आपके वहाँ तक आपके वैवाहिक जीवन को सुखी रखेगी। ये वहाँ भी सुरक्षित आपके पास रहेगी। सुपारी हमेशा अपने पास रखिए, ये माँ की माँ को अर्पित की हुई सिंदूरी सुपारी हम अपने पास रखें, आपका वैवाहिक जीवन वो सुखी रहेगा। पहली बात तो इसके कृपा से, माँ की कृपा से आपको पति ही अच्छे इतने मिलेंगे कि अगला जीवन खुद ब खुद ही आपका सुंदर हो जाएगा, वैवाहिक जीवन। तो इस उपाय को ज़रूर करें। लड़कियों को कह रही हूँ, तीन दिन के अंदर अंदर कर लें इसको और लॉन्ग टाइम में ये आपको बेनिफिट देने वाली है। ये था आज का video हमारी बेटियों के लिए। अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ video को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें और मैं मिलती हूँ किसी अगले video में, तब तक के लिए धन्यवाद।